हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chocolate स्पॉन्ज cake की रेसिपी। और हाँ, ये cake हम लोग बनाएंगे बिना maida के, क्योंकि हमने ये cake बनाया है यहाँ पर सूजी से और बिना oven के हमने इसे बनाया है। रेसिपी तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना होगा, क्योंकि इसमें छोटी-छोटी बातें और टिप्स मैंने बताए हैं, उनको फॉलो अगर आप करोगे तो इसी तरह का सेम आपका cake भी बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए रेसिपी जल्दी से शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगती है, पसंद आती है, तो प्लीज़ इसे like, comment, share and DAAWAT channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, ये cake और भी दूसरी चीज़ से खास होने वाला है, क्योंकि हम आज लोग यहाँ पर मेजरिंग कप का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास ये मेजरिंग या बेकिंग कप नहीं होते, इसलिए हम लोग ये स्टील का जो चम्मच है इसका यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो खाने वाला चम्मच होता है छोटा, वहाँ पर चार चम्मच दही इससे मेजर करके यहाँ पर डाल दिया है एक बाउल में, और तीन चम्मच हम लोग यहाँ पर तेल डाल देंगे। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, तो तेल मैंने तीन चम्मच डाल दिया है। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर डाल देंगे चार चम्मच दूध, जो कि ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे ये होना चाहिए। तो चलिए चार चम्मच दूध भी इसमें डाल देते हैं। बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर दूध, तेल और दही है, इसे हमें इतना अच्छी तरह से फेंटना है कि ये सारी चीज़ें एक जैसी स्मूथ मिक्सचर की तरह या पेस्ट की तरह लगनी चाहिए। तो देख लीजिए यहाँ पर मैंने इसे चार से पाँच मिनट तक फेंट लिया है। अगर आप चाहे तो किसी भी विस्क का यूज़ यहाँ पर इसे फेंटने के लिए कर सकते हैं। ये एकदम इवन मिक्सचर यहाँ पर तैयार हुआ है। तो अब यहाँ पर मैंने रख दी है एक स्टील की छलनी या स्ट्रेनर। ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे हमारा cake और भी ज़्यादा स्पॉन्जी और सॉफ्ट बनता है। तो यहाँ पर हम लोग सूजी का cake बना रहे हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर दस चम्मच सूजी इसमें डाल दी है। अगर आप सूजी नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर maida का भी यूज़ कर सकते हैं। तो दस चम्मच सूजी मैंने यहाँ पर डाल दी है। अब बारी आती है इसमें चीनी डालने की। तो चीनी हम लोग यहाँ पर डाल देंगे पाँच चम्मच। उसी चम्मच का यूज़ हमें सारी चीज़ें मेजर करने के लिए नापने के लिए यहाँ पर डालनी है। पाँच चम्मच सूजी यहाँ पर डाल दी है, आप चाहे तो कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोग इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच baking powder, और उसी चम्मच से मैंने baking powder भी यहाँ पर मेजर की है, क्योंकि वो टीस्पून टेबल स्पून वो वाले चम्मच आपके पास अगर नहीं है तो। और यहाँ पर वन फोर्थ स्पून मैंने यहाँ पर डाल दिया है baking soda, खाने का सोडा या मीठा सोडा भी इसे कहते हैं। अगर ये दोनों चीज़ें आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर eno भी डाल सकते हैं। तो आपको eno यहाँ पर कितना डालना है, एक पूरा चम्मच भर के नहीं, थोड़ा सा कम आपको यहाँ पर इस चम्मच से मेजर करके eno यहाँ पर डालना है, जो रेगुलर में आता है ब्लू कलर में, वो इसमें डालना है। तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच cocoa powder, या क्योंकि हम यहाँ पर ये chocolate cake बना रहे हैं। अगर आप नॉर्मल सूजी वाला cake बना रहे हैं तो chocolate पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसे बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स कर देते हैं। इसे ज़्यादा फेंटना नहीं है, देख सकते हैं। तो बस इसे सारी चीज़ों के यहाँ पर मिक्स करना है।
अभी ये जो मिक्सचर है या बैटर है वो थोड़ा सा थिक लग रहा है तो यहाँ पर हम लोग और थोड़ा सा दूध इसमें डाल देते हैं। तो देख सकते हैं थोड़ा सा थिक है तो मैं यहाँ पर और दो चम्मच दूध इसमें डाल देती हूँ। तो पहले हमने इसमें डाल दिया था चार चम्मच दूध और यहाँ पर दो चम्मच दूध। तो पूरा हमने इसमें छः चम्मच दूध यूज़ किया है। तो बस इस दूध को अच्छी तरह से मिला लेंगे तो हमारा cake का बैटर यहाँ पर बनकर बिल्कुल रेडी है। इसी कंसिस्टेंसी का आपको बनाना है। तो अब यहाँ पर मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। अगर आप चाहें तो यहाँ पर चोको चिप्स भी डाल सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको अगर पसंद नहीं है तो आप प्लेन chocolate cake भी बना सकते हैं। तो cake बैटर तो यहाँ पर रेडी है, चाहे तो आप इसमें वैनिला एसेंस भी थ्री टू फोर ड्रॉप्स डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जैसे कि मैंने बताया ग्लास में ये cake बना रहे हैं, लेकिन अगर आप इस तरह के टिन में या किसी भी स्टील के डब्बे में इसे बनाना चाहते हैं तो आराम से बना सकते हैं। सिर्फ आपको इसे थोड़ा सा तेल से ग्रीसिंग करना होगा। देख लीजिए मैंने ग्लास को ग्रीस कर लिया है तेल से। और अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप उसे भी कट करके इस तरह से लगा सकते हैं, क्योंकि इससे हमारा cake बिल्कुल भी तले में नहीं चिपकेगा। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बटर पेपर नीचे लगा दिया है। तो चलिए अब ग्लास में फील करते हैं ये chocolate cake का बैटर। यहाँ पर आपको ग्लास को पूरा ऊपर तक नहीं भरना है, क्योंकि जब cake हमारा फूल जाता है तो उसे फूलने के लिए जगह चाहिए। तो आपको यहाँ पर आधा या थ्री फोर्थ तक ही इस ग्लास को बैटर से भरना है। तो चलिए ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स या अगर आप चाहे तो चोको चिप्स भी डाल सकते हैं। तो बस यहाँ पर ये बिल्कुल रेडी है। इसे दो से तीन बार टैप भी करना है। तो cake का बैटर बनाने से 10 मिनट पहले ही मैंने कुकर को प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। तो कुकर 10 मिनट में लो फ्लेम पर अच्छी तरह से प्रीहीट हो चुका है। इसमें मैंने कोई भी नमक वगैरह नहीं डाला है, सिर्फ स्टील का एक प्लेट रख दिया है। और आपको जो इसका लिड है उसकी सीटी और जो रबर की रिंग या गैस्केट होती है उसे निकाल लिया है। तो अब इसमें ग्लास भी हमने रख दिया है, तो उसके ऊपर लगा देते हैं कुकर की लिड और इसे हमें बेक करना है लो फ्लेम पर 35 से 40 मिनट तक। बीच में इसे खोलना नहीं है। तो चलिए यहाँ पर पूरे 40 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और गैस को मैंने बंद कर दिया है। कुकर का ढक्कन खोल लेते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर हमारा chocolate स्पॉन्ज cake बनकर बिल्कुल तैयार है और बहुत ही अच्छी तरह से ये फूल भी चुका है। आप लोग यहाँ पर देख ही सकते हैं। तो चलिए ये बेक हुआ है कि नहीं यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो इसमें इस तरह से चाकू या टूथपिक डालकर आप लोग देख सकते हैं। देख लीजिए क्लियर आ रही है, इसका मतलब है ये परफेक्टली बेक हुआ है। तो चलिए cake तो बनकर बिल्कुल रेडी है, तो इसे बाहर निकाल लेते हैं और पूरी तरह से हम लोग इसे ठंडा कर लेंगे। तो कई सारे लोगों का ये कहना होता है कि हम लोग अगर कुकर में या किसी भी बर्तन में इस तरह से cake वगैरह चीज़ें बनाते हैं तो हमारा कुकर इतनी देर में जल जाएगा या काला पड़ जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर मेरा कुकर देख सकते हैं, इसे कुछ भी नहीं हुआ है। अब हम लोग यहाँ पर इस cake को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, क्योंकि अगर हम इसे गर्म ही डिमोल्ड करना चाहेंगे तो ये थोड़ा सा टूटने का या बिखरने का डर रहता है और इसका शेप भी अच्छे से नहीं आएगा।
तो यहाँ पर अब हमारा cake पूरी तरह से ठंडा हो चुका है तो चलिए इसे अब इस प्लेट में निकाल लेते हैं या डिमोल्ड कर लेते हैं। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर ऊपर से बहुत ही अच्छे से हमारा chocolate cake फूल चुका है और बहुत ही ऊपर से स्पॉन्जी भी लग रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरह से एक चाकू लेकर इसके जो साइड्स है उसे थोड़ा सा लूज़ करना है। तो बस ये बहुत ही आराम से निकल जाता है। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर हमारा perfectly bake chocolate sponge cake यहाँ पर बनकर तैयार है और इसका शेप भी एकदम परफेक्ट आया है। तो सबसे पहले इसका जो बटर पेपर है उसे निकाल लेते हैं। अगर बटर पेपर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चाहे तो थोड़ा सा तेल लगाकर थोड़ा सा maida उसके ऊपर स्प्रेड करके उसमें भी cake बना सकते हैं, बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपकता। तो बस चलिए अब इस cake को हम लोग स्लाइसेस में कट कर लेते हैं। और ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है कि ये cake आपको ग्लास में ही बनाना होगा, चाहे तो आप ये cake किसी भी तरह के स्टील के डब्बे में या किसी भी तरह के cake टिन में भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा हमारा cake यहाँ पर बनकर तैयार हो जाता है। और एक बात भी यहाँ पर बताना चाहूँगी कि cake जब आप बेक करने के लिए रखते हो तो उसे 25 से 30 मिनट से पहले बिल्कुल भी उसका लिड या ढक्कन नहीं खोलना है, क्योंकि इस वजह से अंदर का टेम्परेचर डिस्टर्ब हो जाता है, वो अच्छी तरह से बेक नहीं होता। अगर आप चाहे तो थोड़ा सा 30 मिनट के बाद इसे एक बार खोल कर देख सकते हैं। अगर cake बेक हुआ है तो उसे बंद कर सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा और बेक कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये सिंपल सॉफ्ट और स्पॉन्जी cake की रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और हमेशा की तरह अगर पसंद आई है, अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे like, comment, share and DAAWAT channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। Thanks for watching guys. हाँ, इस रेसिपी के सारे इंग्रेडिएंट्स हैं उसकी लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो उसकी वजह से आपका कन्फ्यूजन नहीं होगा, तो प्लीज़ उसे जाकर एक बार चेक कर लीजिए।